क्या कुंभ लग्न की Lagna Kundali के आठवें भाव में शनि का होना शेयर बाजार में trading के लिए फायदेमंद नहीं है? हमारे चैनल पर आपका फिर से स्वागत है। कुंभ लग्न के लिए शनि लग्न स्वामी है, जिसका अर्थ है कि इसकी स्थिति व्यक्ति के जीवन पर महत्वपूर्ण प्रभाव डालती है। जब शनि आठवें भाव में होता है तो वह अपनी ही राशि मकर में होता है, जो उसे मजबूती देता है। आठवां भाव पारंपरिक रूप से अचानक लाभ और हानि, परिवर्तन और विरासत से जुड़ा हुआ है, जो इसे वित्तीय मामलों के लिए एक जटिल क्षेत्र बनाता है। लाभ, अनुशासन और धैर्य। शनि का प्रभाव अनुशासन, धैर्य और रणनीतिक मानसिकता पैदा कर सकता है, जो सफल trading के लिए महत्वपूर्ण गुण हैं। विश्लेषणात्मक कौशल, बढ़ी हुई विश्लेषणात्मक क्षमताएं सूचित निर्णय लेने में मदद करती हैं। दीर्घकालिक लाभ, शनि दीर्घकालिक निवेश का पक्षधर है, जो मूल्य निवेश जैसी रणनीतियों के साथ अच्छी तरह से संरेखित होता है। नुकसान, अस्थिरता, आठवें भाव की प्रकृति वित्तीय उतार चढ़ाव ला सकती है। सावधानी की आवश्यकता, बाजार में उतार चढ़ाव से प्रेरित आवेगपूर्ण निर्णयों से बचने के लिए सावधानीपूर्वक दृष्टिकोण आवश्यक है। जबकि आठवें घर में शनि शेयर बाजार की सफलता के लिए आवश्यक अनुशासन और रणनीतिक अंतर्दृष्टि प्रदान कर सकता है, इसके लिए संभावित अस्थिरता को नेविगेट करने के लिए एक सतर्क, सुनियोजित दृष्टिकोण की भी आवश्यकता होती है। शनि के सबक को अपनाएं और हो सकता है कि आप अपने trading प्रयासों में सकारात्मक परिणाम देखें। कृपया अधिक ज्योतिष जानकारी के लिए लाइक और सब्सक्राइब करें।